हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊँगी ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन बनाना। तो इसके लिए देखिए मैंने अस्तर और मेन कपड़े पे cutting और मार्किंग कर लिया है। मेजरमेंट आप लोग देख लीजिए। तो ब्लाउज की लंबाई है तेरह इंच, डबल फोल्ड में अस्तर की चौड़ाई है दस इंच और इसका जो शोल्डर है वो है छः इंच का, तीन इंच है इसकी गले की गहराई और इसका जो आर्महोल है वो है साढ़े पाँच इंच का, इसका जो पीछे वाला गला है वो है दस इंच का। तो आपका जो भी मेजरमेंट हुआ पहले उस हिसाब से मार्किंग कर लीजिएगा। तो अब हम मेन कपड़े को हटा के जो हमारा अस्तर वाला कपड़ा है उस पर अपना नेक का शेप बनाएँगे। तो देखिए कुछ इस तरह से हमारा नेक का शेप रहेगा। तो आपको थोड़ा सा चौक को दबा के लगाना है ताकि निशान दोनों साइड बन बन जाए। आप लोग चाहें तो यहाँ पे बुकरम का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ये बहुत इजीली दोनों साइड हमारा निशान बन गया है। अब इसको मैंने मेन कपड़े पे रख के ऐसे पिन लगा लिया है। अब जैसे हमने चौक से गले के लिए मार्किंग किया है उसी शेप में आपको सिलाई डाल लेना है। तो देखिए ये सिलाई लग गया है हमारा। अब एक हम नीचे भी सिलाई डाल लेंगे। नीचे कमर पे आपको एक सिलाई डाल लेना है। तो ये हमने नीचे भी सिलाई लगा लिया है। अब हम पिन को हटा के सिलाई के बाहर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है आधा इंच छोड़ के उसकी हम cutting कर देंगे। जो हम जैसे पहले cutting करते हैं वो अब हम cutting करके इसमें छोटे छोटे कट्स लगा देंगे। ये कट्स लग गया है। अब हम इसको फिटिंग वाले साइड से सीधा कर लेंगे। तो देखिए मैं आपको हर वीडियो में दिखाती हूँ सीधा करना, इसी प्रोसेस से आपको सीधा कर लेना है। ये हमारा सीधा हो गया है। अब इसको थोड़ा सा हम हाथ से अच्छे से निकाल लेंगे और इसको फिनिशिंग देने के लिए इस पर एक हम फिनिशिंग की सिलाई डाल लेंगे। किनारे पे आपको सिलाई डालना है फिनिशिंग वाली। और ये देखिए हमने फिनिशिंग की सिलाई डाल लिया है। उसके बाद एक हम कपड़ा लेंगे जिसकी चौड़ाई रहेगी साढ़े तीन इंच। इसकी एक हम पट्टी तैयार करेंगे। तो इसके किनारे पे बिल्कुल आपको एक सिलाई डालना है। यहाँ पे मैं सेम कलर का कपड़ा ले रही हूँ, आप चाहें तो अलग कलर का भी कपड़ा यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो बिल्कुल किनारे पे पूरे पट्टी में आपको पट्टी अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग लंबा रखना है। सिलाई डाल लिया है। अब इसको हम सीधा कर लेंगे। तो मैं यहाँ से यहाँ इसको पिन की हेल्प से सीधा कर रही हूँ। आप चाहें तो सुई धागे या जो भी आपका प्रोसेस है डोरी सीधा करने का, उस मेथड से आप लोग कर लीजिएगा। तो देखिए ये थोड़ी हमारी मोटी डोरी है तो ये हमारी पिन से भी सीधा हो जाएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे पिन से इसको सीधा कर रही हूँ और सीधा हो गया है। मैंने इस पर आयरन लगा लिया है। अब इसके बिल्कुल बीच से हमको ऐसे प्लेट भरना है। तो देखिए प्लेट का डायरेक्शन मशीन की तरफ रहेगा और सारा प्लेट जो है हमारा मशीन के तरफ ही रहेगा। इस पूरे जो ये हमारी पट्टी है इसमें पूरे पट्टी में आपको ये प्लेट भर लेना है और थोड़ी गहरी गहरी प्लेट भरना है, नहीं तो जब हम डिज़ाइन बनाएंगे तो उठ जाता है, सिकुड़ जाता है, फिर हमारा बनता नहीं है, खिंचाव आने लगता है। तो थोड़ा सा आप गहरा गहरा कपड़ा लेके ही प्लेट डालिए। तो बहुत लोग का डिज़ाइन नहीं बन पाता है, आप लोग बहुत छोटी छोटी प्लेट डाल देते हैं। तो देखिए मैंने पूरे पट्टी में प्लेट भर लिया है। अब जैसे हमारा नेक का शेप है उसी शेप में इस पट्टी को हम पूरे गले में लगा लेंगे। पूरे गले में आपको इस पट्टी को लगा लेना है।
तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए मैंने पूरे गले में पट्टी लगा दिया है। अब हम मोती ले लेंगे और एक सुई धागा ले लेंगे। तो इसका हम डिज़ाइन रेडी करेंगे। तो देखिए जो इसका दोनों कॉर्नर निकला है, इसको नीचे के साइड एक पास इकट्ठा करते हुए ट्रायंगल शेप देते हुए इसको टाँक के और ऊपर से मोती लगा के सुई को नीचे की तरफ़ ले जाना है। तो देखिए ये हमारा एक डिज़ाइन बन गया है। फिर नीचे हम और जो दूसरा है उसका कॉर्नर पकड़ेंगे और एक पास इकट्ठा करके यहाँ पे ट्रायंगल का शेप देते हुए फिर से नीचे से सुई को ऐसे ऊपर लाएँगे और इसको टाकते हुए ऊपर से मोती लगा के फिर नीचे हम सुई धागे को ले जाएँगे। तो इसी तरह से आपको पूरे गले में ये डिज़ाइन बना लेना है। तो मैं दो चार आपको बना के दिखा देती हूँ ताकि आप लोग इजली बना पाए। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग एक दो बार वीडियो को देख लीजिए और आपको पूरे गले में ऐसे ही डिज़ाइन बना देना है। देखिए, बहुत इजी है ये। दोनों जो उसका कॉर्नर है नीचे की तरफ़ एक पास लाते हुए उसको टाक के और ऊपर से मोती लगा के इसको नीचे के साइड ले जाना है। तो देखिए, ऐसे ही मैं आपको दिखा दे रही हूँ, पूरे गले में आपको बना लेना है। तो अगर आप लोग को ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग प्लीज़ लाइक, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और साथ ही साथ आप लोग कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा और आपको कैसी डिज़ाइन की वीडियो चाहिए। तो देखिए, आपको पूरे गले में यही शेप दे देना है और ये मैंने पूरे गले में ये शेप दे दिया और ये बहुत ही खूबसूरत हमारा डिज़ाइन बन के रेडी है। And thank you so much friends for watching my videos.